हेलो फ्रेंड्स, मैं सुजाता कार्तिक स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel in my dream garden में। और देखिए आज इस खूबसूरत से जैस्मिन यानी जैस्मिन grandiflora के बारे में बात करने जा रहे हैं, जो जैस्मिन की ही एक वैरायटी का फूल है। और देखिए कितने सारे खिले हुए हैं और इसमें जो है खुशबू भी बहुत ही प्यारी आती है। और जब ये बर्ड के रूप में होता है तो उसका जो ऊपरी बर्ड है लाइटली जो है पिंक शेड में आता है। और जब ये ब्लूम हो जाता है ये फ्लावर तो आप देख सकते हैं वाइट कलर में ये ब्लूम होता है। और इस फ्लावर के आसपास इतनी ज़्यादा खुशबू आती है कि आपके जो बगीचे में ये बहुत ही ज़्यादा खुशबू फैला देता है और पूरे एरिया को ये महका देता है। ये मेरा छोटा सा प्लांट है और अभी इसमें बहुत सारे बड्स आना शुरू हो गए हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इस बारे में एक छोटा सा वीडियो बना लूँ। इस जैस्मिन grandiflora प्लांट के बारे में छोटा सा वीडियो बना लूँ और इसके क्या टिप्स आप लोगों से शेयर करूँ। तो पहली बात का बात करते हैं हम सनलाइट की। तो जितने भी जैस्मिन के वैरायटी के जितने भी फ्लावर्स हैं, उनको फुल सनलाइट पसंद है फ्रेंड्स। तो इस प्लांट को भी चार से पाँच घंटे की जो है डायरेक्ट धूप पसंद है। और चार से पाँच घंटे की जब डायरेक्ट धूप इसे मिलती है तो ये बहुत ज़्यादा ब्लूम्स प्रोड्यूस करता है। हालाँकि मेरे पास इतनी ज़्यादा जगह नहीं है, मैंने सारे प्लांट्स पॉट्स में लगाए हुए हैं। तो इसको भी मैंने छोटे से ही पॉट में लगाया हुआ है। जैसे जैसे इस प्लांट की ग्रोथ बढ़ती जाएगी, मैं इसे रिपॉट कर दूँगी एक बड़े पॉट में। तो ये एक छोटे से बुश का फॉर्म ले लेता है। आप इसको रेगुलर प्रूनिंग करके इसकी जो साइज़ है उसे मेंटेन कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा फूल देने वाला ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है फ्रेंड्स। तो अब बात आती है पानी की। ये जो है मीडियम वाटर पसंद करता है, ओवर वाटरिंग बिल्कुल लाइक नहीं करता। तो आप इसे जो है मीडियम वाटरिंग करें, जैसे अपर लेयर सूख जाए मिट्टी की तो आप इसमें वाटरिंग कर सकते हैं। मैं सुबह इसमें रोज़ सुबह थोड़ा सा पानी देती हूँ और वैसे गमले के हिसाब से और क्लाइमेट के हिसाब से जो है पानी की मात्रा बदलती रहती है, पर मेरे हिसाब से जितना मुझे मालूम है दिन में एक बार इसे पानी देना उत्तम होगा।
तो बात पानी की भी हो गई। अब बात करते हैं सॉइल की। जब मैंने इसकी पॉटिंग मिक्स तैयार की थी तो इक्वल मात्रा में मैंने ग्राउंड सॉइल, वर्मी कंपोस्ट और सैंड मिला के बनाई थी। बाकी पौधों की मिट्टी की तरह इसकी मिट्टी भी जो है वो पोरस होनी चाहिए, यानी कि पानी बिल्कुल जमा नहीं होना चाहिए। तो पोरस मिट्टी और फर्टाइल मिट्टी ये पसंद करता है। क्योंकि ये फ्लावरिंग प्लांट है दोस्तों तो फर्टिलाइज़र तो देना ही पड़ेगा इसे। तो महीने में एक बार मैं इसे जो है थोड़ा सा एनपीके देती हूँ और बोन मील देती हूँ। और इसके अलावा मैं गोबर की खाद इसे पक्का देती हूँ, क्योंकि मैंने वॉच किया है कि उससे इस इस जो प्लांट है इसकी ग्रोथ जो है बहुत जल्दी होती है। तो इस तरह से आप फर्टिलाइज़र पर महीने इसे देते रहें। उसके अलावा आप बनाना पील की लिक्विड फर्टिलाइज़र भी इसे दे सकते हैं। तो ये जो है मैं छोटा सा पौधा लेके आई थी, तब इसमें फूल नहीं थे नर्सरी से। उसके बाद दो महीने बाद इसमें अभी फूल आया है। तो अब बहुत सारे बर्ड्स भी आना शुरू हो गए हैं। तो मुझे लगता है कि प्रॉपर फर्टिलाइजेशन से पक्का जो है फ्लावरिंग प्लांट्स में हम ज़्यादा फ्लावर्स ज़रूर पा सकते हैं। और दूसरी बात है सनलाइट, और सही मात्रा में सनलाइट मिलता रहे प्लांट को तो ये जो फ्लावर्स हैं वो बरकरार रहेंगी और आपको फ्लावरिंग फ्लावर्स जो है मिलती रहेंगी। इसके प्रोपगेशन के बारे में मुझे उतना खास पता नहीं है, कहते हैं कटिंग से प्रोपगेट हो जाता है, मैंने अभी तक ट्राई नहीं किया है फ्रेंड्स, तो मैं ट्राई करके आपको पक्का उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी। तो ये रहा जैस्मिन grandiflora के बारे में एक छोटा सा वीडियो। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी और प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.